नमस्कार, INBCN news की खास मुलाकात में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूं। आज हम बातचीत करने वाले हैं चुनाव को लेकर। महाराष्ट्र में आने वाले दिनों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और कुछ ही दिनों में इसकी आचार संहिता लगने वाली है। इसके मद्देनजर जो है यहाँ के उम्मीदवार जो है वो इच्छुक उम्मीदवार हो या जो उम्मीदवार है, ये अपने चुनाव प्रचार या प्रसार के लिए तैयारियों में जुट गए हैं और ऐसे में कई लोग जो है वो अपने पार्टी को अपना नाम जो है उसका जो अधिकृत पत्र होता है वो भी सौंप कर आए हैं। ऐसा ही और सभी लोग जो है, सभी पार्टियों के लोग हैं वो अपने चुनाव के तैयारियों में जुट गए हैं। और आज हम इसी विषय पर चर्चा करने वाले हैं कांग्रेस के नेता डॉक्टर शकील अहमद जहांगीर जी, साथ ही साथ ये सेवा फाउंडेशन के अध्यक्ष भी है और इसके अलावा वो महाराष्ट्र के जनरल सेक्रेटरी है एजुकेशन विंग के ऑल इंडिया उलेमा बोर्ड के। इनसे हम बातचीत करने वाले हैं क्योंकि ये मध्य nagpur से आने वाले चुनाव में चुनाव लड़ सकते हैं, वो सब जानकारी हम उन्हीं से जानते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे स्टूडियो में।
जी शुक्रिया। जी
सबसे पहला मेरा ये सवाल है, आपने कांग्रेस को लेकर दावेदारी की है मध्य nagpur से, जो कि काफी चर्चाओं में चल रही है सभी पार्टियों के नेताओं की ओर से, क्योंकि बहुत सारे नाम अलग अलग पार्टियों के नेताओं के भी आगे आ रहे हैं कि वो वहां से लड़ने वाले हैं।
जी जी
आपकी भी दावेदारी सामने आ रही है, क्या बताओगे?
जी। सबसे पहले तो ये कि मेरी दावेदारी क्यों कांग्रेस के अंदर, ये पार्टी के अंदर एक डेमोक्रेटिक सिस्टम होता है कि आप जिस जो पार्टी का सिपाही होता है वो अपनी बातों को, ये मौका होता है।
बिल्कुल
ये पहले तो INBCN का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उसने मुझे जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से मैं टिकट मांग रहा हूँ कांग्रेस के लिए, तो उसके लिए आपके पास क्या प्रोजेक्ट है, उस कॉन्स्टिट्यूएंसी को लेके आपने कितना काम किया है।
बिल्कुल
क्योंकि कांग्रेस जनता कांग्रेस है, कांग्रेस एक विचारधारा है। फुले, शाहू, अंबेडकर, गांधी, सूफी संतों की, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, जुमदेव जी महाराज, तुकड़ू जी महाराज, उसके अलावा छत्रपति शिवाजी महाराज की जो धर्मनिरपेक्षता है, तो एक विचारधारा कांग्रेस है। कांग्रेस की विचारधारा, हर वो शख्स जो इस विचारधारा पे समता, न्याय, इस पे विश्वास रखता है, इक्वलिटी पर, तो वो जो है कांग्रेस का सिपाही है। और वो अपनी बातों को जिस इलाके में रहता है उसकी सेवाएं जो है उसको लेकर अपनी बात रखता है। तो मैंने भी कांग्रेस के सामने अपनी सेवाओं को रखा है सामने, और आगे इंटरव्यूज चल रहे हैं और अपनी उसको बहुत ये तरीके से कहते हैं कि प्रबल दावेदारी जिसको बोलते हैं, मजबूती के साथ अपनी बात को रख रहे हैं और ये कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं कांग्रेस के लिए एक प्रबल उम्मीदवार हो सकता हूँ, जिसका बैकग्राउंड एक शिक्षित भी है, उसके अलावा समाज सेवा की है और लोकसभा चुनाव के वक्त भी जो है संविधान को बचाने की बात हो, उससे लोगों को कन्विंस किया है और वोटों के बिखराव को रोका है, एक कंसोलिडेट किया है, MIM को माइनस किया है लोकसभा चुनाव में, और कोशिश की है कि एक तरफा जो है कांग्रेस की तरफ जो वोट पड़े।
बिल्कुल
तो इसलिए मुझे लगता है कि मैंने जो काम किया, अगर आप जब मौका देंगे और तो मैं उस सब चीज़ों को भी सामने रखूंगा।
बिल्कुल, आप राजनीति में हो, साथ ही साथ आप सेवा, समाज सेवा भी करते हो, मतलब राजनीति प्लस समाज सेवा, जो राजनीति का एक मूल्य बोला जाता है, वो आप स्वीकार कर कार्य कर रहे हो।
जी जी जी
कई सालों से आप कांग्रेस के प्रति निष्ठावान भी रहे हैं और कांग्रेस का कार्य कर रहे हैं।
जी
मुझे ये बताइए, पार्टी का तो एजेंडा रहेगा जब चुनाव घोषित हो जाएंगे, लेकिन आपका क्या एजेंडा है?
जी नहीं जी, इसमें देखिए, ये जिन संस्थाओं से मैं जुड़ा हूँ, चाहे वो बहुजन संघर्ष समिति हो, चाहे ऑल इंडिया उलमा बोर्ड हो, चाहे सेवा फाउंडेशन हो, और भी जो संस्थाएं जो NGOs काम करती है, तो समाज सेवा ही आपके लिए राजनीति का प्लेटफॉर्म बनता है।
बिल्कुल।
आप जब लोगों से जुड़ते हैं, ये लोगों से कनेक्टिविटी, लोगों की समस्याओं को समझना, लोगों के बीच में जाना, उनके समस्याओं को हल करना, तो ये एक प्लेटफॉर्म होता है जिसे आप राजनीति में वही मुद्दों को लेकर जब आप आते हैं लोगों के बीच में, तो आपके लिए बहुत आसानी होती है। आपके लिए ना धनबल की ज़रूरत पड़ती है। जो विचारधारा गांधी की जो समझते हैं आज लोग, जो गांधी की विचारधारा वो समझते हैं कि आप जो नोट पे गांधी है वो चाहिए तो आप चुनाव जीत सकते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लोगों के बीच में आप कितनी कनेक्टिविटी है, लोगों के बीच में जितना काम किया, तो हमने हर क्षेत्र में शिक्षा सबसे पहला मेरा जो एजेंडा है, जो मैंने अपना एजेंडा बनाया, पार्टी का जो मैनिफेस्टो होगा वो रहेगा, उसके अलावा मेरा जो ड्रीम प्रोजेक्ट है वो शिक्षा, बेहतर शिक्षा, सिर्फ शिक्षा नहीं, आप शिक्षित हो गए, आप पैकेजेस कमा रहे हैं, लेकिन आपके जो पेरेंट्स है वो वृद्धाश्रम में, तो मुझे ऐसी शिक्षा नहीं चाहिए, बेहतर शिक्षा, स्वास्थ्य सबसे जो अहम जो चीज़ें होती है, जो फंडामेंटल राइट्स भी है, जो बुनियादी जो हमारे जो ज़रूरतें हैं इंसानों की, जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स भी हमारे, तो स्वास्थ्य भी है, उसके साथ साथ फिर रोजगार है, फिर लोकल जो मुद्दे होते हैं वो भी हमने जोड़ा है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो स्वास्थ्य को लेकर हमने जो एक टाइटल दिया, बरस 2 साल से हम इस पर काम कर रहे हैं ज़मीन पर, कि बेहतर शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार। तो मध्य nagpur में जितनी भी स्कूलें आती हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो नॉन गवर्नमेंट हो, तो उन स्कूलों के स्तर को कैसा बेहतर बनाया जाए। हम कुछ ऑर्गेनाइजेशन है, NGOs है जो स्कॉलरशिप पे काम करती है, चाहे वो CSRE हो, चाहे ओरोमा फाउंडेशन हो, जिनसे मैं जुड़ा हूँ, तो वो स्कॉलरशिप स्टूडेंट्स को कहाँ से मिल सकती है, गवर्नमेंट से, नॉन गवर्नमेंट से। तो इस तरह के स्कॉलरशिप के सेंटर मध्य nagpur में बनाना ये मेरा एक ड्रीम प्रोजेक्ट है, ताकि जो विद्यार्थी संघर्ष कर रहे हैं पढ़ाई के लिए, तो उन्हें बेहतर पढ़ाई करने के लिए अगर डॉक्टर भीमराव बाबा साहब अम्बेडकर को सयाजी गायकवाड़ की स्कॉलरशिप नहीं मिलती राज्य की, तो आप डॉक्टर भीमराव बाबा साहब अम्बेडकर जो है ना अमेरिका जा पाते ना लंदन जा पाते पढ़ाई के लिए, इसलिए स्कॉलरशिप की बहुत अहमियत है।
बिल्कुल।
तो मैं सेंट्रल nagpur में स्कॉलरशिप के सेंटर्स बनाना चाहता हूँ। फिर उसके साथ साथ जहाँ जो स्कूलें हैं उसका स्तर आप कैसा बेहतर बनाएं, उसमें ख़ासतौर से जो सरकारी स्कूल है, आप देखेंगे महानगर पालिका की स्कूलें इस गवर्नमेंट की, जो भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट है यहाँ पर, तब से जो है वो स्कूलें जो कांग्रेस के दौर में शिक्षा के केंद्र बने थे, स्थापित हुए थे, वो बंद हो चुकी हैं और उनकी हालत जो बदतर है और वो उस जगह पे जो है ये सब कमर्शियल प्रोजेक्ट बनाने की तैयारी में है। तो हम चाहते हैं कि वो, अगर आपको हिंदी, मराठी या उर्दू मीडियम से प्रॉब्लम है तो आप उसको सेमी इंग्लिश कर दीजिए, लेकिन उन स्कूलों को शुरू कीजिए।
बिल्कुल।
ये प्रोजेक्ट है हमारा उन स्कूलों को शुरू करने का, तो इस पे भी हम एक काम करेंगे, जिसके लिए हमने पदयात्राएं भी की उन इलाकों में जहाँ स्कूलें बंद है, सर्वे किया है पूरा और उसकी बारीकियों पर हमने काम किया। तो शिक्षा, फिर उसके साथ बेहतर शिक्षा, स्कॉलरशिप का, उसके साथ जब बच्चे पढ़ते हैं तो बुनियादी तौर पे ही 9th class से 8 क्लास से ही उन्हें ये पता हो कि उनका फ्यूचर भविष्य क्या हो, करियर गाइडेंस।
बिल्कुल।
तो करियर गाइडेंस के ऊपर हमारी टीम ये काम करेगी कि 8-9 क्लास से उन्हें गवर्नमेंट सर्विसेज में, चाहे रेलवे की भर्ती हो, पुलिस भर्ती हो, या जो गवर्नमेंट MPSC के एग्जाम्स हो, UPSC के एग्जाम्स हो, उसके बारे में थोड़ा थोड़ा उनको समझाना शुरू करेंगी।
हम्म।
तो मेरी एक्सपर्ट्स की टीम है जो सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों से इजाज़त लेगी, उनसे टाइम लेगी और वहाँ जाके उनको जो है इस पे जो है बातचीत करेगी, उन्हें गाइड करेगी।
बिल्कुल।
ये मैंने शिक्षा को लेकर एक प्रोजेक्ट अपना बनाया हुआ है।
बिल्कुल, शिक्षा को लेकर अवेयरनेस आप पैदा करना चाहते हैं।
जी जी।
बिल्कुल, ये बहुत ही अच्छी बात है कि शिक्षा अगर होती है तो आगे अपने आप।
वजह उसकी है कि अगर आप शिक्षित होते हैं तो नफरत के एजेंडे के जाल में आप नहीं फंसते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
आप बेरोजगार होते हैं तो आपको पैसे के जाल में भी फंसाया जाता है, आपको खरीदा जाता है।
बिल्कुल।
तो मैं ये बात रखना चाहता हूँ कि पैसे का इस्तेमाल करना सीखो, पैसे वालों के हाथों में इस्तेमाल मत हो। लेकिन ये कब होता है? जब आप शिक्षित होते हैं।
बिल्कुल।
तो एक शिक्षा, दूसरा जो एजेंडा है हमारा वो स्वास्थ्य का एजेंडा है। जैसे हम देखते हैं कि सेंटर, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सेंट्रल लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है, जिसमें सेंट्रल लिस्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट का अधिकार है कानून बनाने के, स्टेट में जो है स्टेट लिस्ट में स्टेट गवर्नमेंट का अधिकार है। तो उसमें स्वास्थ्य का जो मुद्दा होता है बहुत अहम है। और मध्य nagpur में ये मुद्दा अहम इसलिए हो जाता है कि यहाँ एक बड़ा इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज है, टर्सरी सेंटर कहते हैं उसको, वो स्टडी सेंटर है, लेकिन उस पर जो पेशेंट्स है मध्य nagpur के, बोझ बहुत बढ़ जाता है उस पर।
बिल्कुल।
तो इस पे बोझ बढ़ जाता है वहाँ पर। लेकिन जो पिछले दिनों में सरकारों ने हेल्थ के बजट को कम किया, तो उसमें ये हो रहा है कि आपको मशीनें नहीं मिलती वहाँ पे।
हम्म।
अगर सोनोग्राफी के लिए जाते हैं, डॉक्टर्स नहीं रहते हैं, डेट्स लंबी एक एक महीने की डेट दी जाती है, पेशेंट्स के लिए दवाइयाँ नहीं मिलती है। तो ये कोविड में भी ये परसेप्शन लोगों का बन गया था कि सरकारी दवाखाने में हम जाएंगे तो हमारी लाश वहां से वापस आएगी।
बिल्कुल।
तो ये परसेप्शन क्यों बना?
बिल्कुल।
एक मामूली डॉक्टर अगर ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट है, उसके एक हॉस्पिटल में ओटी होता है और कैटरेक्ट की सर्जरी हो जाती है आसानी से। तो हम क्यों ना हर प्रभाग में या हर वार्ड में बेहतरीन जो है दवाखानों को बनाएं, सरकारी दवाखानों को, ताकि वहाँ लोगों को बहुत आसानी से हेल्थ फैसिलिटीज़ मिले और जो बर्डन टर्सरी सेंटर पे बढ़ रहा है वो प्राइमरी सेंटर्स पे, जो इसको PHC कहते हैं हम, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स है, ये जब अच्छे बनेंगे तो आपको जो है लोगों को सुविधाएं उनके घर के पास मिलेगी और बेहतरीन सुविधाएं मिलेंगी।
बिल्कुल। हम्म
इसके साथ साथ मेरे प्रोजेक्ट में मोबाइल सर्विसेज भी हेल्थ की होनी चाहिए, जो वैन हो मोबाइल, उसके तहत जाकर जो है लोगों के बीच में इस पर काम किया जाए।
हम्म
तो हेल्थ को लेकर बजट का बढ़ाना सरकार का, अच्छी मशीनें हो और उसके साथ जो है वार्ड्स में, प्रभाग में अच्छे क्लिनिक हो, सरकारी दवाखाने हो, ताकि जो गरीब लोग हैं, मिडिल क्लास लोग हैं, ये प्राइवेटाइजेशन के बड़े हॉस्पिटल्स के इसको ऑफर नहीं कर सकते। और सरकारी इन हॉस्पिटल्स में सरकारी स्कीमों को गाइड करने वाले काउंटर्स हो, ताकि जो पेशेंट आए उन्हें आसानी से उसका गाइडेंस भी मिल जाए।
खर्चे को अफोर्ड नहीं कर सकते, बराबर, जो जानकारी दे सके। बिल्कुल बिल्कुल। आपने इससे पहले जो अभी कार्य बताए हैं, आपका एजेंडा बताया है, उससे ये साफ होता है कि आप पहले से समाज सेवा करते आ रहे हो। जो कार्य अभी तक आपने किए राजनीति के तौर पर और समाज सेवी के तौर पर, इससे हम हमारे दर्शकों को रूबरू करवाना चाहते हैं।
जी
आप ही बताइए कि आपने अभी तक कौन से ऐसे मतलब कार्य किए हैं जो हमारे दर्शकों को भी पता चले।
जी, जैसे मैंने कहा कि बेहतर शिक्षा स्वास्थ्य के टाइटल पे हमने ज़मीन पर लोगों से शिक्षा की, अच्छी शिक्षा के लिए बातचीत की है कि आप कैसे बेहतर शिक्षा आपको मिले, इसके ऊपर हमने काम किया है।
बिल्कुल
हम स्कॉलरशिप पे काम कर रहे हैं कि बच्चों को कहाँ से, जो बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं या उन्हें इसका मदद होती है फाइनेंशियल, उस पर हम गाइड करते हैं उनको। ये हमारा एक बड़ा काम है। उसका करियर उनका क्या हो, उन्हें किस फील्ड में जाना चाहिए, तो हमारी जो टीम होती है करियर हमारे साथ जो काम करते हैं उसमें हम उनके बीच में जाते हैं, उनको करियर गाइडेंस करते हैं। इसलिए कोई इंस्टीट्यूशन ऐसा नहीं है मध्य nagpur का जो हमें मतलब यानी अपने फंक्शंस में ना बुलाता हो, जहां हमें इनवाइट ना किया जाता हो, वहाँ जाके हम लोगों से एजुकेशन के ऊपर या फिर कुछ और भी जो फंक्शंस होते हैं, तो हमारा पहला फोकस एजुकेशन होता है। उसके साथ स्वास्थ्य की जैसे मैं बात किया कि इन सेंटर्स को बेहतर बनाना, तो हमारे साथ हेल्थ के एक्सपर्ट्स की भी टीम है जो हेल्थ पे काम करते हैं, डॉक्टर्स की टीम है, तो चाहे वो ब्लड डोनेशन कैंप्स हो, चाहे फिर हेल्थ में क्या मदद हो सकती है पेशेंट्स को, उसका गाइडेंस हो, तो डॉक्टर्स जो है वो चैरिटी भी मतलब अगर कोई कर रहा हो तो वो भी उन्हें बताया जाता है।
बिल्कुल।
तो हेल्थ के सिस्टम को बेहतर बनाना ये काम। उसके अलावा रोजगार के लिए खासतौर से महिलाओं के लिए हमने nagpur में जो है अपने फाउंडेशन के तहत और दूसरे फाउंडेशन के साथ मिलकर तहत हमने बेरोजगार जो महिलाएं हैं उनके लिए, नौजवान लड़कियां हैं, महिलाएं हैं, उनके लिए हमने ब्यूटिशियन के कोर्सेज चलाए हैं, हमने उनको मेहंदी का कोर्स सिखाया है, उनको हमने सिलाई का कोर्सेज सिखाए हैं फ्री में, हमने निःशुल्क ये काम किया है।
ताकि तो सैकड़ों महिलाएं उससे तैयार हुई है, वो अपना आत्मनिर्भर बनेंगी, रोजगार अपने हासिल करेंगी। तो ये हमारे लिए एक बड़ा वो था। और ऐसे ही हम चाहते हैं कि अगर वो तैयार हो जाए, महिलाएं तैयार हो जाए, तो चाहे वो गवर्नमेंट की स्कीम से अगर किसी ने सिलाई सीख लिया हो तो गवर्नमेंट स्कीम के तहत उन्हें मशीनें मिल जाए, या जो NGOs काम कर रहे हैं वो उनकी मदद कर दें। तो हमारे पास डेटा होता है कि ये इस इस इलाके में जो पॉकेट्स है, जहाँ गरीबी ज़्यादा है, जहाँ गरीब बस्तियाँ बसती हैं, वहाँ हमने एक बालवाड़ी शुरू की है। एक बालवाड़ी जो है मध्य nagpur के बोरियापुरे में चलती है, जहाँ गरीब बच्चे आते हैं और पढ़ते हैं। तो गरीब फैमिलीज़ के लिए कैसे मदद हो, आत्मनिर्भर कैसे बने, रोजगार, एजुकेशन पे जो है हमने काम किया। इसके अलावा और भी जो समस्याएं मध्य nagpur की अहम है, सबसे बड़ी एक समस्या है वो पार्किंग की समस्या है। पार्किंग पूरे अगर आप चले जाएंगे, चाहे वो मोमिनपुरा हो, चाहे वो गांधी बाग हो, चाहे महल हो, इतवारी हो, इस पूरे बेल्ट में आपको पार्किंग नहीं मिलेगी। और पार्किंग नहीं मिलने की वजह से रोजगार इससे अफेक्ट होता है।
बिल्कुल।
तो हमने इसको भी अपने प्रोजेक्ट में रखा है कि बेहतरीन पार्किंग बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं आगे, ताकि पार्किंग की फैसिलिटीज मिलेगी तो लोग बाजार में आने से डरेंगे नहीं, फोर व्हीलर हो, तमाम चीज़ें जो है लोग आ सकते हैं। और रोज़गार के लिए मतलब जो साधन ऑलरेडी बड़े मार्केट्स उपलब्ध है वहाँ पे जाने में उनको आसानी हो। तो पार्किंग का ये है। लाइब्रेरीज का हमारे प्रोजेक्ट है कि हम चाहते हैं कि जो स्कूलें बंद पड़ी हैं, जिनके कंपाउंड्स हैं, अगर वो आप दूसरे ऑफिसेज के लिए दे रहे, तो वहाँ लाइब्रेरीज बनाए अच्छी, वो भी डिजिटल लाइब्रेरी बनाए, ताकि बच्चे जो मोबाइल पे अपना वक्त खराब कर रहे हैं वो ना हो, और पढ़ाई के लिए उनको उनके मोहल्ले में ही अच्छी लाइब्रेरीज मिले।
बिल्कुल।
तो ये भी एक हमारा प्रोजेक्ट है कि बेहतर लाइब्रेरी बनाए। स्पोर्ट्स की ग्राउंड नहीं है मध्य nagpur के अंदर, स्पोर्ट्स के लिए कम से कम ये हो सकता है कि जो जगह मिलती है वहाँ पे हम इंडोर स्टेडियम बनाएं, तो ताकि बच्चे वीडियो गेम्स के बजाय स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट ले, जो उनकी हेल्थ भी अच्छी होगी, उनके ब्रेन भी अच्छा होगा, और जो है वो हमारे लिए एक डिसिप्लिन में भी आएंगे।
बिल्कुल।
स्पोर्ट्स होते हैं इसीलिए, तो इंडोर स्पोर्ट्स के ग्राउंड तैयार करें हम, इसके ऊपर भी हमारा अहम जो है रोल रहेगा। हमने एक प्रोग्राम बनाया। उसके अलावा रोजगार के लिए जो दो बड़ी कम्युनिटी यहाँ बसती है, मुस्लिम और हलवा, इनके पास इनके जो पुराने जो इनके जो काम थे, हैंडलूम इंडस्ट्री एक बड़ी मानी जाती थी, टेक्सटाइल इंडस्ट्री से जुड़ी हुई, लेकिन वो यहाँ पर कोलैप्स हो चुकी है।
बिल्कुल।
जैसे आप भिवंडी, धुलिया, मालेगांव और भी इलाकों में देखते हैं कि वहाँ वो इंडस्ट्री अभी भी कामयाब है। तो वो पैटर्न क्या है, हमारे पास यहाँ एक्सपर्ट्स की टीम है जो इस इशू पर जब सरकार बनती है अगर हमारी, तो हम उसे गाइड करना चाहेंगे कि ये मुद्दे आप इस प्लांट को यहाँ लेकर आएंगे तो यहाँ के लोगों को, हलवा है, मुस्लिम जो बुनकर हैं, उनको बड़ा काम जो है रोजगार का इससे मिलेगा।
मिलेगा।
तो ये भी हमारा टीम है। उसके अलावा ये प्रोजेक्ट है। इसके अलावा मैं अपने तौर पे एक और अपनी प्रोजेक्ट में एक चीज़ शामिल रखा हूँ मैंने, काउंसलिंग सेंटर।
जैसे स्कॉलरशिप का गाइडेंस सेंटर हो, इसको ज़्यादा से ज़्यादा हम रखें, वहाँ पे जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं, स्कॉलरशिप लेना चाहते हैं, उनके लिए काउंसलिंग सेंटर, जो डिस्प्यूट्स होते हैं हमारे, उसमें आपस में उस मोहल्ले के जिम्मेदार लोग हों, वकील हों, जो आपस में बैठ के, चाहे फैमिली डिस्प्यूट हो, चाहे हमारे प्रॉपर्टी के डिस्प्यूट्स हो, तो मोहल्ले के जिम्मेदार लोग मिलकर उसको सुलझा लें, ताकि न्यायपालिका पे ज़्यादा या पुलिस के ऊपर ज़्यादा बर्डन ना पड़े। और तो ये भी एक बहुत अहम काम होता है कि आपस के झगड़ों को सुलझाना, तो ये भी हमारा एक ड्रीम प्रोजेक्ट है, इस पे भी हम काम करना चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। आप जिस विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करने वाले हो और जिस विधानसभा क्षेत्र से आप आते हो, ऐसा लगता है आपको कि ये एक समस्या है जो कई दिनों से, कई सालों से हल नहीं हो पाई है, तो क्या बताओगे, ऐसी कौन सी समस्या है?
जी, जो मैंने तमाम बुनियादी चीज़ें आपको बताया कि यहाँ एजुकेशन के लेकर समस्या है, यहाँ एक हेल्थ के सिस्टम को लेकर बड़ी समस्या। अगर आप महानगर पालिका के दवाखाने देखेंगे जाकर तो वहाँ कचरे की गाड़ियाँ खड़ी रहती हैं, वहाँ दवाइयाँ मौजूद नहीं रहती, महानगर पालिका में दवा डॉक्टर्स नहीं है। तो शिक्षा, हेल्थ, उसके अलावा आप देखेंगे कि जो बड़ा जो अभी हमने जिस ज़मीन से जिस मुद्दे को हमने उठाया था वो एक फ्लाईओवर का इशू था।
हाँ, बिल्कुल
फ्लाईओवर जो लैंड हो रहा था मोमिनपुरा कब्रिस्तान के सामने, उसको लैंड किया जा रहा था और उसको हमने रखा कि इसके वजह से वहाँ ट्रैफिक का कंजंक्शन होगा, ट्रैफिक को आप क्लियर करना नहीं चाह रहे हैं। उसको हमने कहा था नितिन गडकरी जी से, जब हमने एक डेलीगेशन वहाँ की संस्थाओं का मिलकर दिया था कि इस फ्लाईओवर को आगे लेके चले जाइए या पीछे उतार लीजिए, ताकि इस इलाके का ना रोजगार डिस्टर्ब हो, ना कनेक्टिविटी डिस्टर्ब हो, ना कब्रिस्तान जो रोड है उस रोड के सामने वो लैंडिंग हो रहा उसका, तो उसकी वजह से वहाँ पर स्कूलें हैं, कब्रिस्तान है, जूनियर कॉलेज है, वहाँ प्ले ग्राउंड है, समाज भवन है, बौद्ध विहार है, मंदिर है, मस्जिदें हैं। तो वो रोड इतना बिजी रोड है, उसके सामने अगर आप इसको लैंड करते हैं तो वो ट्रैफिक का कंजक्शन बहुत ज़्यादा होगा। तो वो बात जो है सर्वे, आप नितिन गडकरी जी ने कहा सर्वे किया दोबारा, लेकिन वो बात उन ऑफिसर्स ने उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया। इसलिए हमें जब हम लेजिस्लेटिव से मायूस हो जाते हैं, एग्जीक्यूटिव से मायूस हो जाते हैं, तो हमने माननीय अदालत के सामने उस मुद्दे को रखा है, कोर्ट के सामने वो मुद्दा है, और हमें ये पूरा विश्वास है न्यायपालिका से कि हमको देश, वहाँ की जनता को जनहित में के जो है न्याय मिलेगा। एक बड़ा काम जो जनता से जुड़ा है, जनता के मुद्दों को हमने सामने रखा है, तो वो न्यायपालिका में जो है विश्वास है और इंसाफ मिलेगा। तो ये एक बड़ा काम हमने वहाँ किया है।
बिल्कुल। आप राजनीति, समाज सेवा करते हो, इसके अलावा आप एक और कार्य करते हो जिसे दूर दराज से, देश के दूर दराज से लोग आपके पास आते हैं, वो है पथरी की दवा, और वो भी आप निःशुल्क देते हो, इसके बारे में भी बताइए।
देखिए, आप पूछ रहे हैं तो मैं बता दूं क्योंकि वो सेवा का कार्य है, ये दवा नहीं बल्कि एक घरेलू नुस्खा है जो विरासत, जिसको वारसा बोलते हैं, वो मुझे मिला है।
बिल्कुल
वजह उसकी ये है कि मेरे ग्रैंडफादर के ज़माने से मेरे फादर ने 20 साल से मैं उस सेवा को कर रहा हूँ और पूरे देश से जो है लोग आते हैं जो सर्जरी नहीं करना चाहते, यानी आप किडनी के लिए भी और उसके साथ साथ गॉल ब्लैडर के लिए भी, तो वो नुस्खा जो है बहुत कारामद साबित होता है और सर्जरी नहीं कराते हैं, वो स्टोन जो है डिसॉल्व होके निकल जाते हैं। ऐसे लाखों पेशेंट हैं जो देश से आते हैं और इस इलाके में भी लोगों से हमारी कनेक्टिविटी, लोगों से जुड़ो, जो दिल से जुड़ा जो है उनके दिलों में रहते हैं, इसी वजह से लोगों की दुआएं हमेशा साथ रहती है। इसलिए हर मुश्किल घड़ी में भी जो है हम फिर वापस खड़े हो जाते हैं इसी दुआओं की वजह से।
बिल्कुल
और वो कार्य ऐसा है कि वो निःशुल्क भी है, निस्वार्थ भी है, वो हमेशा चलता रहेगा। राजनीतिक लड़ाई, विचारधारा की लड़ाई, सत्ता की लड़ाई, ये अपनी जगह रहती है, सेवाएं अपनी जगह।
बिल्कुल। आज के नौजवानों को आप क्या संदेश देना चाहोगे हमारे माध्यम से?
देखिए, कोविड ने हमें सिखाया कि जो कोविड का समय था, इंसान जो खून के रिश्ते थे वो काम नहीं आए, पड़ोसी काम आए, दोस्त यार काम आए, अपने धर्म का इंसान काम नहीं आया, दूसरे धर्म के इंसान ने, लोगों ने एक दूसरे की सेवाएं की है, सेवाएं की है।
बिल्कुल
तो इंसानियत सबसे बड़ा धर्म है। ये नफरत की एजेंडा, नफरत की राजनीति छोड़ दें। सबसे पहले शिक्षा हासिल करें, सामाजिक न्याय, आप इंसाफ, इक्वलिटी, समता को हासिल करें। अगर आप शिक्षा प्राप्त करेंगे तो आप दुनिया में कहीं भी जाके जो है आप अपना रोजगार तलाश कर सकते हैं। आप गुलामी से बाहर आइए। शिक्षा आपको जो है हर गुलामी से निजात दे देती है। मानसिक गुलाम आप नहीं रह सकते, आर्थिक गुलाम आप नहीं बन सकते। इसलिए शिक्षा प्राप्त कीजिए, एजुकेशन लीजिए। जितना आप तालीम लेंगे और तालीम जितना लेंगे, तालीम ऐसी नहीं, तालीम बेहतर तालीम लीजिए, बेहतरीन शिक्षा हासिल कीजिए और अपने घर वालों की, अपने समाज की, अपने मोहल्ले की, अपने देश की जो है आप सेवा कर पाएंगे तालीम के लिए। तो ये मेरा युवाओं के लिए सबसे पहले कि नफरत को छोड़िए और मोहब्बत से, क्योंकि हमारे देश की पहचान ही ये है कि खूबसूरत देश जो है एक खूबसूरत गार्डन की तरह है, गुलदस्ते की तरह है, जहाँ तरह तरह के फूल हैं जो महकता है, जिससे आप इस महक को जो हमारे देश की धर्मनिरपेक्षता है, जहाँ सब मजहब के लोग बहुत मिलजुल के प्यार से रहते हैं, कोई नफरत का एजेंडा लाके इस एकता को मिटा नहीं सकता। और देश का संविधान हमको हर किस्म की आज़ादी देता है और हमको तरक्की करने की आज़ादी देता है, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि हम शिक्षित हों। सबसे पहला हर किसी के लिए अगर वो शिक्षा प्राप्त करेगा तो उसका जो IQ level है, जो मानसिकता है उसकी, वो ऊंची होगी और वो अपने अधिकारों के लिए खुद लड़ भी पाएगा और देश के अंदर एक बेहतरीन माहौल बना पाएगा।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद आप यहाँ आए और आपको BCN की ओर से आपके भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज के खास मुलाकात में वक्त चला है यही रुकने का। आप देखते रहिए BCN news. नमस्कार,
BCN का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि उसने मुझे जो है मौका दिया अपनी बात रखने का। बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.